आपने अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी ऐसी पेंटिंग तो ज़रूर देखी होगी जिसे देखने के बाद में आपको लगा होगा कि भैया ऐसी क्या खास बात है इस पेंटिंग में कि ये इतनी महंगी बिक रही है। वहीं पर कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो उस पेंटिंग को देखकर आश्चर्यचकित हो जाते हैं और जो प्राइस वो पे करते हैं वो भी उनके लिए कम लगती है। आई I mean mean, दो तरीके के लोग हो गए, एक जो कुछ समझ नहीं पाते कि भाई पेंटिंग इतनी महंगी क्यों है, दूसरा जो समझ पाते हैं कहीं ना कहीं कि यार ये पेंटिंग है ना ये वैल्यूबल है। ठीक उसी तरीके से मूवीज भी जब बनती है तो दो तरीके की बनती है। एक मूवी वो होती है जो कि हम देखते हैं, हर एक चीज़ समझ में आती है, वेल एक्सप्लेन्ड होती है, देखते हैं, एंजॉय करते हैं, भूल जाते हैं। वहीं पर दूसरी तरफ कुछ ऐसी मूवीज़ होती हैं जो कि हम पूरी की पूरी देख लेते हैं, कुछ समझ में नहीं आता और लास्ट में हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल होता है, ये मूवी क्यों बनाई। हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजन सिंह, आप देख रहे हैं FeatFlix. और दोस्तों ये मूवी और ढेर सारे मस्ट वॉच मूवीज और सीरीज सिर्फ नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है, मगर अनफॉर्चुनेटली नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एचडी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपए में सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप आ सकते हैं वही सेम नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एचडी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपए में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल्ड वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए FeatFlix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Things Heard and Seen ये मूवी रिलीज हुई ऑल ओवर इंडिया में नेटफ्लिक्स पर 29 April 2021 को और ये रिलीज हुई इसकी original English as well as dubbed Hindi languages में। वैसे फ्रैंकली स्पीकिंग अगर आप इसके ओरिजिनल English लैंग्वेज में देखेंगे तो कहीं ना कहीं आप मूवी थोड़ी बहुत समझ सकते हैं। हिंदी में आप मूवी में क्या चल रहा है समझेंगे, लेकिन मूवी का एक्चुअल उद्देश्य क्या है ये बिल्कुल नहीं समझेंगे। वैसे इस मूवी का ऑफिशियल डब्ड हिंदी ट्रेलर भी आ चुका है, जिसे आप यहां पर क्लिक करके हमारे ऑफिशियल फीड ट्रेलर चैनल पर देख सकते हैं, जहां पर हम सभी लेटेस्ट अपकमिंग हॉलीवुड मूवीज के official Hindi dubbed trailers upload करते हैं। तो उस चैनल को और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। स्टोरी हमें ले जाती है नाइनटीन एटीज़ में और फोकस करती है एक कपल पर जो कि दोनों ही आर्टिस्ट हैं, जो कि रिलोकेट होते हैं छोटे से शहर में एक अच्छी जिंदगी के लिए। बीवी कैथरीन अपने पति जॉर्ज के बोलने पर ना चाहते हुए भी अपनी बेटी फ्रैनी के साथ यहाँ रिलोकेट होती हैं। अब क्योंकि जॉर्ज हमेशा यहाँ पर काम पे रहते हैं तो कैथरीन घर पर हमेशा अकेले रहती हैं और जिस घर में ये रुकते हैं वहां पर कुछ तो सिनिस्टर महसूस करती हैं ये। इतना ही नहीं, धीरे धीरे इनको पता चलता है कि इनके पति वो इंसान नहीं है जो कि उन्होंने इनको बताया था। अब ये दोनों ही चीजें कैथरीन को बहुत डिस्टर्ब कर देती हैं, जिसकी वजह से ये मूवी एक बहुत ही टेरिबल तरीके से एंड होती है। कैसे एंड होती है और क्या रहस्य है इस घर का और इनके पति का, कुछ इसी स्टोरी को एक्सप्लोर करती है मूवी जिसका नाम है things heard and seen.
I need to know what happened.
First things first, movie का टाइटल है things Heard and Seen और मूवी की स्टोरी इस टाइटल के साथ में कंप्लीट जस्टिस करती है, क्योंकि ये पूरी मूवी कैथरीन और उनके पति जॉर्ज के नजरिए से दिखाई गई है। ये दोनों यानी कि कैथरीन बहुत सी चीजें अपने पति के बारे में सुनती हैं और बहुत सी चीजें घर में देखती भी हैं। हेंस मूवी का title things heard and seen. वैसे इस मूवी का जो तुक है यानी कि जो मीनिंग है मूवी का, जिस उद्देश्य से बनाया गया है, वो काफी डीप है और कहीं ना कहीं आपको थोड़ा प्रॉब्लम होगा इसे समझने के लिए। जैसे मूवी में जितनी भी पेंटिंग दिखाई गई है हर एक का कोई ना कोई मतलब है। आई I mean mean, वो पेंटिंग कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करती है उस पर्टिकुलर सिचुएशन में। और अगर आप ध्यान देंगे तो मूवी जिस तरीके से चालू होती है एग्जैक्टली उसके उल्टे तरीके से यानी कि ऑपोजिट तरीके से खत्म होती है। यानी चालू होती है एक पेंटिंग से रियलिटी में जाते हुए और एंड में रियलिटी से पेंटिंग में जाते हुए। अब ये चीज उस स्टेटमेंट को जस्टिफाई करती है जो कि मूवी के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है, यानी कि things that are in heaven are more real than things that are in the real world. यानी कि मूवी में हम देखते हैं कि कैसे जॉर्ज अपनी असलियत छुपाते हैं और कहीं ना कहीं सबके साथ में धोखाधड़ी भी करते हैं, बट कैथरीन एक्चुअल में उनकी असलियत पकड़ लेती है। ये स्टेटमेंट वैसे इमैनुअल स्वीडनबर्ग ने कहा था, जो कि पहले तो एक साइंटिस्ट थे, बट कहा जाता है कि उन्होंने जीसस क्राइस्ट को देखा था जिन्होंने उनको आदेश दिया क्रिश्चियनिटी धर्म अपनाने के लिए। कहा जाता है कि इमानुअल इसके बाद में स्वर्ग, नरक और दोनों के बीच की जगह पर आसानी से जा सकते थे, ताकि वो वहां पर मौजूद एंजल्स, डीमंस और बीच के स्पिरिट्स के साथ में कम्युनिकेट कर सके। अब स्वर्ग और नरक तो सबको पता ही है कि क्या होता है, बट उन दोनों के बीच में एक जगह है जो कि मूवी में कही गई है इन बिटवीन। सो अगर कोई स्पिरिट हमारे वर्ल्ड में है तो इसका मतलब यह है कि ना तो वो स्वर्ग में है ना तो नरक में है, वो इस इन बिटवीन की जगह पर है। और यही चीज कैथरीन मूवी में एनकाउंटर करती है, ऐसा गोस्ट जो कि इन बिटवीन में है, और ये गोस्ट किसी तरह गाइड कर रहा है इनको जॉर्ज यानी कि कैथरीन के पति से इनको बचाने के लिए, जो कि अगेन कहीं ना कहीं जॉर्ज एक तरीके से डीमन रिप्रेजेंट करते हैं। वैसे मैं इससे ज्यादा और डिटेल में मूवी में नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं स्पॉइलर दे दूंगा, बट ये चीजें मैंने इसलिए बताई ताकि आपको मूवी समझने में थोड़ी हेल्प हो। Now again back to the movie. अब ये कोई ऐसी Horror मूवी नहीं है जहां पर आपको जंप स्केयर्स देखने को मिलेंगे, डरावने चेहरे देखने को मिलेंगे या फिर आपकी दिल की धड़कनें रुक जाएंगी। बस इसमें थोड़े स्पिरिट्स है, that's why I think movie एक Horror जनर है। इनफैक्ट मूवी में स्पिरिट्स को देखकर आपको डर भी नहीं लगेगा because they are not demonic spirits, they are guiding spirits. Overall कहूं तो ये मूवी दो घंटे की थी, लंबी थी, थोड़ा ड्रामा ज्यादा था, Horror तो था नहीं, और ऑलमोस्ट मैं इसे जब देख रहा था तो मैं सोते सोते ऑलमोस्ट रह गया। सो ओवरऑल ट्रस्ट मी, अगर आप एक ऐसी Horror मूवी देखना चाहते हैं जिसमें ढेर सारे जंप स्केयर्स हो, आपको डर महसूस हो, तो ये मूवी वैसी मूवी नहीं है। और इसलिए मैं रेकमेंड करूंगा कि आप अपना टाइम बर्बाद न करें इस मूवी को देखकर, और इसीलिए मैं इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस मूवी को रेट करूंगा 4.5 आउट ऑफ 10। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू नेटफ्लिक्स की movie things heard and seen का। अगर आपको हमारे ऐसे movie reviews, series reviews, Netflix, Amazon, Hotstar, YouTube, Voot, Alt Balaji etcetera premium offers अगर पसंद आते हैं और अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे ही रिव्यूज और ऑफर्स आप तक लाते रहें तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Stay home and please stay safe.